Hi guys, welcome to our YouTube channel the real investment. आज हम बात करने वाले हैं alok industry के क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स के बारे में। रिजल्ट्स में नेगेटिविटी हमें देखने को मिल रही है, कंपनी को लॉस हो रहा है, ऐसे एक तरफा बात देख के आपको नहीं चलेगा, क्योंकि alok industry के क्वार्टर और ईयरली Basis पर अगर कंपैरिजन कर कर आप देखेंगे तो स्टॉक के अंदर क्या कुछ इंप्रूवमेंट हो रही है, क्या कुछ यहाँ पर स्टॉक के अंदर डिक्रीजेस देखने को मिल रहे हैं, इंक्रीजेस देखने को मिल रहे हैं, इनका माइन्यूट ऑब्जर्वेशन करना बहुत ही यहाँ पर ज़रूरी है, क्योंकि alok industry इस स्टॉक के अंदर बहुत से इन्वेस्टर इंटरेस्टेड है, टेक्सटाइल से रिलेटेड जुड़ा हुआ बिजनेस करती है और टेक्सटाइल से रिलेटेड देखा जाए तो काफ़ी इसके कॉम्पिटिटर्स भी अवेलेबल देखने को मिलते हैं। तो इसके रिजल्ट्स के ऊपर फोकस करना और एक एक बात को काफ़ी बारीकी से यहाँ पर देखना ये बहुत ही ज़रूरी है। सिर्फ यहाँ पर कंपनी को लॉस हो रहा है और कंपनी बुरी है ऐसी बात नहीं है alok industry स्टॉक को लेकर। alok industry स्टॉक के यहाँ पर हमें सब्सिडरी भी बहुत सारे देखने को मिलते हैं और साथ ही साथ कंपनी के जॉइंट वेंचर भी यहाँ पर अवेलेबल है। अब कंपनी के यहाँ पर रिजल्ट्स के ऊपर बात की जाए तो कंपनी के यहाँ पर कंसोलिडेटेड और स्टैंडलोन दो रिजल्ट्स यहाँ पर देखने मिलते हैं। सबसे पहले हम स्टैंडलोन रिजल्ट्स के बारे में बात कर लेते हैं। ऑल फिगर्स आपको बता दूं यहाँ पर इन करोड़ में देखने को मिलेंगे। अब यहाँ पर क्वार्टर ऑन क्वार्टर Basis पर कंपेयर कर कर देख लेते हैं और साथ ही साथ ईयरली Basis पर कि स्टॉक के यहाँ पर रिजल्ट्स में क्या कुछ बातें हमें यहाँ पर देखने को मिली। सबसे पहले स्टॉक के यहाँ पर टोटल इनकम की बात की जाए तो स्टॉक को टोटल इनकम इस क्वार्टर में, यानी कि जो एक क्वार्टर फोर के नतीजे हैं इस क्वार्टर में देखा जाए तो आपको देखने को मिलेगा 1982 करोड़ रुपीस का स्टॉक को यहाँ पर टोटल इनकम है। वही पिछले क्वार्टर में 2101 करोड़ रुपीस की स्टॉक की टोटल इनकम देखने को मिली थी। अगर पिछले साल की बात की जाए थर्टी फर्स्ट मार्च 2021 और थर्टी फर्स्ट मार्च 2022, इन दोनों को अगर हम कंपेयर कर कर देखेंगे तो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा यहाँ पर स्टॉक की ईयरली Basis पर इनकम बढ़ते हुए देखने मिल रही है, क्योंकि पिछले साल 1455 करोड़ रुपीस की स्टॉक की टोटल इनकम थी और वो ईयरली Basis पर बढ़कर 1982 करोड़ रुपीस की हमें यहाँ पर देखने को मिल रही है। नेक्स्ट लेवल पर स्टॉक की टोटल इनकम देखना जितना ज़रूरी है उतना ही यहाँ पर ज़रूरी है स्टॉक के एक्सपेंसेस देखना। और स्टॉक के एक्सपेंसेस देखे जाए तो इस क्वार्टर में 2011 करोड़ रुपीस के स्टॉक के यहाँ पर टोटल एक्सपेंसेस देखने मिल रहे हैं, जो कि पिछले क्वार्टर में 2089 करोड़ रुपीस के देखने मिले थे। यानी कि क्वार्टरली Basis पर यहाँ पर इसके एक्सपेंसेस घटते हुए देखने मिल रहे हैं, जो कि एक अच्छी बात है। लेकिन वहीं ईयरली Basis पर बात की जाए 1373 करोड़ रुपीस के स्टॉक के यहाँ पर टोटल एक्सपेंसेस देखने को मिल रहे हैं। तो यहाँ पर एक्सपेंसेस ईयरली Basis पर बढ़ रहे हैं और क्वार्टरली Basis पर डिक्लाइंस यहाँ पर देखने को मिल रही है। रिजल्ट्स के दौरान अगर हम मेन फोकस किया जाए तो वो क्वार्टरली नहीं बल्कि ईयरली Basis पर आपको देखना चाहिए कि ईयरली Basis पर स्टॉक के अंदर क्या कुछ ग्रोथ हमें देखने को मिल रही है, क्योंकि क्वार्टर ऑन क्वार्टर Basis पर कहीं ना कहीं अप डाउन सिचुएशन चलते हुए देखने को मिलती है, क्योंकि बिजनेस में कभी यहाँ पर इंक्रीजेस देखने को मिलते हैं, कहीं पर एक्सपांशन यहाँ पर कॉन्ट्रैक्शन देखने को मिलता है, लेकिन ईयरली Basis पर मेन फोकस आपको करना चाहिए। अब ये तो बात हो गई एक्सपेंसेस के बारे में। अब इन एक्सपेंसेस को डिडक्ट कर कर अगर total expenses, total tax expenses इनको डिडक्ट कर कर देखेंगे तो यहाँ पर प्रॉफिट बिफोर द टैक्स आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा 29.27 करोड़ रुपए का स्टॉक को यहाँ पर लॉस होते हुए हमें देखने मिल रहा है, जो कि पिछले क्वार्टर में 12 करोड़ रुपीस की स्टॉक के अंदर कमाई हुई थी अच्छी खासी। लेकिन आप यहाँ पर देख सकते हैं स्टॉक की जो पिछले ईयर में जो लॉसेस की रेंज थी वो थ्री डिजिट्स में थी। 118 करोड़ रुपीस का स्टॉक को यहाँ पर लॉस था, वो अब सिर्फ टू डिजिट्स में आ चुका है और काफ़ी कम यहाँ पर हमें स्टॉक के जो है लॉसेस होते हुए देखने मिल रहे हैं। 118 करोड़ रुपीस एक तरफ और 29 करोड़ रुपीस एक तरफ, यानी कि स्टॉक अपने जो लॉसेस है उन्हें भी यहाँ पर कवर अप करते हुए देखने मिल रहा है और पॉजिटिविटी की ओर बढ़ते हुए स्टॉक यहाँ पर हमें देखने मिल रहा है। जहाँ तक कि स्टॉक के हम अर्निंग पर शेयर की बात की जाए तो आपको स्टॉक की अर्निंग बताना चाहूँगी पॉइंट फिफ्टीन नेगेटिव थी, उसके बाद पॉइंट पॉइंट जीरो टू की यहाँ पर स्टॉक की अर्निंग पॉजिटिव देखने मिली, उसके बाद फिर से स्टॉक जीरो पॉइंट जीरो सिक्स पर यहाँ पर नेगेटिव ट्रेड करते हुए हमें देखने को मिला। ये स्टॉक की अर्निंग पर शेयर हमें देखने को मिल रही है, लेकिन क्वार्टरली और ईयरली बेसिस पर अगर कंपेयर कर कर एक एक बात अगर आप देखेंगे तो स्टॉक अपने अंदर काफ़ी कुछ इंप्रूवमेंट करने के यहाँ पर कगार पर देखने को मिल रहा है, क्योंकि लॉसेस कम हो रहे हैं स्टॉक के, साथ ही साथ इनकम भी स्टॉक की बढ़ते हुए देखने को मिल रही है। ये थे स्टॉक के यहाँ पर स्टैंड लोन रिजल्ट्स। अगर कंसोलिडेटेड रिजल्ट्स में बात की जाए तो सेम वैसे ही पैटर्न हमें आपको यहाँ देखने को मिल जाएगा। टोटल इनकम आप देख सकते हैं 2031 करोड़ रुपीज़ की स्टॉक की टोटल इनकम है, जो कि यहाँ पर अगेन ईयरली बेसिस पर आप देख सकते हैं बढ़ रही है और क्वार्टर बेसिस पर यहाँ पर स्लाइटली डिक्लाइन देखने को मिल रहा है। टोटल एक्सपेंसेस की बात की जाए 2058 करोड़ रुपीज़ की स्टॉक के टोटल एक्सपेंसेस है, जो कि क्वार्टर बेसिस पर कम है, ईयरली बेसिस पर थोड़े से ज़्यादा यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। जहाँ तक कि इन एक्सपेंसेस को डिडक्ट कर कर प्रॉफिट बिफोर द टैक्स की बात की जाए तो 27.13 करोड़ रुपीस का स्टॉक को यहाँ पर लॉस हो रहा है। अब यहाँ पर देख सकते हैं ईयरली बेसिस पर यहाँ पर कंसोलिडेटेड रिजल्ट्स में 5.16 यानी कि 5 करोड़ रुपीस का लॉस था और वो टू डिजिट्स में देखने को मिल रहा है यहाँ पर इस क्वार्टर के अंदर कंसोलिडेटेड रिजल्ट्स के अंदर। तो ये फर्क हमें देखने को मिलता है कंसोलिडेटेड और स्टैंडर्ड रिजल्ट्स के दौरान। अब नेक्स्ट लेवल पर यहाँ पर देखा जाए तो स्टॉक के ये जो रिजल्ट्स थे क्वार्टर ऑन ईयर बेसिस पर काफ़ी ज़बरदस्त देखने को मिल रहे हैं। एक बार कंपनी की यहाँ पर असेट्स एंड लायबिलिटीज़ के ऊपर भी फोकस कर लेते हैं कि कंपनी के असेट्स और लायबिलिटीज़ का यहाँ पर कैसा रुझान देखने को मिल रहा है। टोटल अगर हम इनके असेट्स की बात की जाए seven thousand nine hundred thirty four crore rupees के स्टॉक के यहाँ पर टोटल असेट्स देखने को मिल रहे हैं, जो कि ईयरली बेसिस पर यहाँ पर बढ़ते हुए देखने को मिल रहे हैं, जो कि काफ़ी अच्छी बात देखने को मिल रही है और असेट्स का बढ़ना काफ़ी अच्छी बात मानी जाती है स्टॉक को लेकर। अब यहाँ पर असेट्स तो बढ़ ही रहे हैं, साथ ही साथ स्टॉक की यहाँ पर टोटल इक्विटीज एंड लायबिलिटीज़ की बात की जाए seven thousand nine hundred thirty four crore rupees की यहाँ पर अगेन देखने को मिल रहे हैं और साथ ही साथ seven thousand seven hundred thirty nine point forty eight crore rupees के स्टॉक के पिछले ईयर के यहाँ पर हमें, और साथ ही साथ यहाँ पर स्टैंडलोन और कंसोलिडेटेड दोनों का कंपैरिजन यहाँ पर अवेलेबल है, तो आप यहाँ पर से ईजीली इसका कंपैरिजन कर कर देख सकते हैं। नेक्स्ट लेवल पर स्टॉक के अंदर अगर अदर पॉइंट की बात की जाए तो कंपनी के कैश फ्लो के ऊपर हम बात कर लेते हैं। तो कंपनी के यहाँ पर स्टैंडलोन कैश फ्लो के ऊपर बात की जाए तो कंपनी का ऑपरेटिंग एक्टिविटीज़ का कैश फ्लो यहाँ पर बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है, जो कि six hundred and ट्वेल्व करोड़ रुपीज़ का, यानी कि पिछले ईयर के मुकाबले यहाँ पर डबल कैश फ्लो होते हुए स्टॉक का देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट लेवल पर यहाँ पर हम दूसरे नंबर पर बात की जाए इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज़ के कैश फ्लो की, तो वह यहाँ पर नेगेटिविटी में था, 194 करोड़ रुपीस का लॉस था और यही कैश फ्लो अब यहाँ पर थोड़ा सा घटते हुए इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज़ का कैश फ्लो 63 यानी 3 डिजिट से 2 डिजिट्स में यहाँ पर आते हुए देखने मिल रहा है। तो ये सारी बातें होती है जिस पे आपकी गौर करने की ज़रूरत होती है और इसी तरह के हर एक रिजल्ट्स को आपको जानना बहुत ही ज़रूरी है, तभी आप alok industry हो या कोई भी स्टॉक के हो बारे में हो, आप ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन यहाँ पर कलेक्ट कर सकेंगे और आगे क्या मोमेंटम alok industry का देखने को मिलेगा इसके बारे में जान सकते हैं। अब जैसे कि रिजल्ट्स है स्टॉक के अंदर, स्टॉक को तो लॉस हुआ है क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स के अंदर, लेकिन ईयरली बेसिस पर स्टॉक का परफॉर्मेंस अच्छा है। लेकिन alok industry ये स्टॉक ऐसा है जहां पर रैपिडली ग्रोथ भी देखने मिलती है और डिक्रीजेस भी स्टॉक के अंदर वैसे ही देखने मिलते हैं। अब रिजल्ट्स यहाँ पर कहीं ना कहीं नेगेटिव ही हमें देखने को मिल रहा है और इसी के चलते स्टॉक के अंदर एक डाउन ट्रेंड आपको देखने को मिलेगा। जैसे मैंने आपको पिछले वीडियो में कहा था उसी तरीके के स्टॉक के यहाँ पर upper and lower target price आपको देखने को मिलेंगे। So I hope so Alok industry stock के क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स आप समझ चुके होंगे। फिर भी कोई डाउट हो तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। So thank you so much.